सुप्रभाद बेहनों कलास्ष्ट आज कलाव का भासा में पार्ट साथ चल रहा था उसमें कौल मैंने आपको प्रस्न उत्तर कराई थे आज सहाब ने उस प्रस्न उत्तरों को संदर लेक में अपने उत्तर कुष्टिका में किया होगा आज उसी पार्ट में आगे है कहावतों की दुनिया कहावतों की दुनिया इसमें पहला प्रस्ण है अकेला चना भार नहीं खोड़ सकता एक और एक मिलकर ग्यारा होते हैं तो इसका काउखंड है उपर लिखी कहावतों का आर्थे गीद की किन पंग्तों से मिलता जुनता है तो इसका उत्तर इसका इन पंग्तिया इसका वितासी मिलती हैं जैसे एक अकेला थक जायेगा मिलकर बोज उठाना एक से एक मिले तो कत्रा बन जाता है गरिया एक से एक मिले तो जर्रा बन जाता है सहरा एक से एक मिले तो राई बन सकती है परवत एक से एक मिले तो इंसा बस में कर ले किस्मत ठीक हो गया अब इसका खोखंड है को का उत्तर ये है अब खोखंड का उत्तर है इन दोनु कहावतों का अर्थ कहावत कोष में देखकर समझो और उनका वाकिय में प्रयोग करो मतलब वाकिय प्रयोग हैとre 정도 है तो जैसे पहला है अकेला चना भाह नहीं फोड़ सकता आप लिखेंगे कि खो खो उतार के उसका उत्तर लिखेंगी अकेला चना बहार नहीं फोड़ सकता इसका अर्थ है पहले लिखेंगे आप अकेला चना बहार नहीं फोड़ सकता तो फिर कोश्ट शुरू करके लिखेंगी अकेला सारी मुशिवितां का सामना नहीं कर सकता ठीक दूसरा खंड है एक और एक मिलकर 11 होते हैं इसको लिखके कोश्ट में करेंगे एक ता में ताकत अर्थात एक और एक मिलकर 11 होते हैं का अर्थ है एक ता में ताकत तो इसका वाकिप रियोग हो जाएगा कोई भी कठिन कारिक मिल जुलकर करने पर वह संबव ही सफल होता है क्य क्योंकि एक और एक मिलकर 11 होते हैं ठीक हो गया अब नीचे है प्रस नम्मर दो नीचे हाथ से संबंदित कुछ मुहावरे दिये हैं उनके अर्थ समझो और प्रते कहा मुहावरों के से वाक्य बनाओ जैसे हाथ को हाथ न सूझ न लिखके इसका कोष्ट में लिखेंगी अधि इसका वाक्य प्रियोग हो जाएगा बिजली चले जाने पर कमरे में हाथ को हाथ नहीं सूझ रहा था ठीक हो गया अब खो है हाथ साप करना इसका अर्थ है चोरी करना तो इसका वाक्य प्रियोग हो गया मौका मिलते ही चोर ने पर्ष पर अपना हाथ साप कर दिया फिर दिखकर मेरे हाथ पाउं फूल गए फिर घौ है हाथ कि हाथ वहां लेड़ा इसका अर्थ हो गया स्वागत करना हा वापिकर ना है तो इसका वाक्य प्रियोग हो जाएगा अपने घर में कोई भी महमाना आने पर हम उसे हाथ कि हां लेती है फिर है हार लगाना वाल हार लगाना माने अचानक हाथ लगना लगाना नहीं हाथ लगना माने अचानक कुछ मिल जाना तो इसका वाकिपर्यों हो जाएगा रास्ते में सीता को सोने की चेन हाथ लग गई अब प्रस्ण नम इसी में आगे है भासा की बात भासा की बात में है प्रस्ण हाथ और हस्त एक ही सब्द के दो रूप है हाथ को हाथ भी कहते है और हस्त भी कहते है नीचे देगे सब्दों में हस्त और हाथ छिपे हैं सब्दों को पड़कर बताओ और उनमें हाथ हो का उसमें क्या कारी है जैसे पहला सब्द है हत्कड़ी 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 का अर्थ है उत्तर लिखेंगी हत्कड़ी हत्कड़ी में डैस करके आप लिखेंगी हाथ की कलाई पर पहनी जाती हत्कड़ी माने हाथ की कलाई पर अगला सब्द है हो थोड़ा मैं डैस करके लिखेंगी एक ऐसा लोही का उजार जिसे हाथ से पकलकर चलाया जाता है फिर है हस्त शिल्प हस्त शिल्प फिर है हस्त शिल्प इसमें डैस करके रिखेंगी हस्त शिल्प में शिल्प कारी का काम हाथ से ही होता है फिर है हस्तक शेप हस्तक शेप माने किसी कारी में दखल न देना इसमें हस्तक्षेप मनें किसी भी कारी में दखल देना दखल न देना नहीं है हस्तक्षेप कार्थ है किसी कारी में दखल देना इसमें हाथ का कोई कारी नहीं है ठीक हो गया निहत्था का अर्थ है जिसके हाथ में कोई हथ्यार न हो फिर है हतकंडा हतकंडा बने किसी भी कारी को पूरा करने के लिए अनुशिक तरीका अपनाने को कह जाता है इसमें भी हाथ का कोई कारी नहीं है हस्ताक्षर हस्ताक्षर का अर्थ है अपने हाथ से अपना नाम लिखना फिर है हतकरगा इसका अर्थ है हाथों से किये जाने वाले लग हुए यां घरेलू उद्योग धंदे ठेक हो गया अब उसी में अगला प्रस्न है नीचे इन प्रस्न नम्मर दू इन गीत इस गीत में परवत सीश रास्ता इंसा जैसे सब्दों का प्रियोग हुआ है हुए है इन सब्दों के प्रचलित रूप लिखो ठीक हो गया प्रस्न नम्मर दू इस तो पर्वत माने हो गया पर्वत लिखके लिखें गया पर्वत का आर्थ है नहीं पर्वत का आर्थ है पर्वत भाड़ है रास्ता रास्ता ही है रस्ता है यहां दूसरा सब्द है रस्ता रस्ता को सीष भी है स्वारी पहला है पर्वत पर्वत को पर्वत भी कयते पर वह के बिचे शेर और तो पर शीष शीष का शिर रस्ता रस्ता का रास्ता और इशा का इंसान ठीक हो गया आज इतना ही है इससे आगे अगले दिन इससे आगे आप एक बार पढ़ लेना इनको करने की आवसुता नहीं आज आपका ये पार भी समातो हो चुका है इसको सुन्दर लेक में अपनी उत्तर पुस्तिका में करेंगी और साथी साथी से आप याद भी करेंगे आज इतना ही है